हेलो फ्रेंट्स आप सब का फिर्शे स्वागत है हमारे यूट्यूज चैनल में कॉलेज और यूनिवर्सिटी से जुड़ी एक नई अपडेट के साथ friends जैसे कि आप सब को पता है कि हम आपके लिए daily college और university से जुड़ी हुई update लाते रहते हैं तो friends आज हम फिर हाजिर हुए हैं आपके सामने college और university से जुड़ी एक नई update के साथ friends ये वीडियो specially हरियाना में study कर रहे college, university, itis के उन सभी students के लिए important होने वाली है जो regular रूप से अपने study कर रहे हैं फिर चाहे वो college student हो, university students हो या फिर ITI में study करने वाले students हो तो friends चलिए शुरू करते हैं आज के हमारी इस वीडियो को क्या कुछ है वीडियो में चलिए देख लेते हैं तो friends ये notice है जो director general higher education पंचकुला के दुआरा जारी किया गया है आप देख सकते हैं from director general higher education हरियाना पंचकुला और किन-किन को ये notice बेजा है तो friends ये notice बेजा गया है इसमें सब्जेक्ट दिया गया है कि जो आपकी जो रिगार्डिंग एक्स्टेंड फॉर क्लोजिंग डेट ओफ centralized PMS scholarship portal for the year 2020-21 यानि आपकी जो PMS scholarship है जो college और university के students के साथ ITI में पढ़ने वाले students को भी मिलती है तो उन सब के लिए ये जो scholarship है उसकी जो closing date थी last date थी उसको बढ़ा दिया गया है यानि कि आप सब की जो college और university की scholarship के form निकलते हैं उन सब के लिए ये notice जारी किया गया है अगर आप भी college और university के regular students हैं और आप scholarship पाना चाहते हैं तो आप इस form को apply कर सकते हैं आपको ये form online apply करना होगा तो friends college और university में study कर रहे सबी students के लिए ये scholarship के regarding notice आया है कि आपकी जो scholarship का form भरने की date है वो 15.5.2021 कर दी गई है इसमें बताए गया है kindly refer the subject I have been directed to inform you that the closing date of PMS scholarship for year 2020-21 has been extended till 15.5.2021 यानि आपकी जो scholarship के form निकले हुए है college scholarship के उसकी तिथी है जो अन्तिम तिथी है वो अब बढ़ा दी गई है 15.5.2021 तो इसकी पहले जो तारिक थी वो 30 तारिक थी जिसे बढ़ा कर अब 15 मई कर दिया गया है तो अगर आपने अभीता के scholarship के form apply नहीं किये है तो आप ये scholarship के form apply कर सकते हैं तो friends ये notice था आपके लिए तो किन किन के लिए scholarship है अगर बात करें तो friends ये scholarship आप SC और BC के जो candidate है SC और BC के candidate उन सब के लिए है ये scholarship अगर आपने अभीता के scholarship को form apply नहीं किया है और आप SC या फिर BC केटेगरी से जो है related है तो आप सब के लिए ये form important है आप ये form apply कर सकते हैं जिसकी last date 15.05.2021 है तो friends क्या कुछ चाहिए इस form को apply करने के लिए तो उसकी बात करें तो वो भी देख लेते हैं कि क्या क्या आपको documents चाहिए इस scholarship को भरने के लिए तो friends ये form apply करने के लिए आपको सबसे पहले आपके जो university role number है उसकी जरूरत पढ़ेगी आपकी university role number आपके college role number क्या है आपके college role number और आपकी family ID number वो भी important है आपकी family ID number भी चाहिए और उसके साथ साथ आप कौन से college में study कर रहे हैं तो ये तो आपकी first step की जो detail है वो हो गई university role number, college role number, आपकी family ID उसके बाद आते हैं next step पर तो friends next step पर आपको चाहिए आपके जो image है student image वो student signature आपके परिवार पहचान पतर आदार कार्ड की photocopy cost certificate, SC या BC केटेगरी की जो certificate पनती है वो आपकी 10th की certificate और आपने जो last time जो आपने clear किया है exam, यानि आप first year के student है तो आपके 12th है अगर आप second year के students है तो आपके second semester का result है अगर आप final year के students है तो आपके जो आपका जो result आया था पीछे fourth semester का जिसमें आप promote कर दिये गई थे तो वो अगर ये आप first time के student है यानि अभी आपने college में admission लिया है तो आपकी 12th की certificate है उससे आपका काम चल जाएगा इसके बाद आते हैं next जो और क्या-क्या चाहिए इन सब के अलावा तो friends इन सब के अलावा आपकी domosile certificate आपके signature, income certificate और उसके बाद 12th की DMC अगर आप hostel student है तो आपको hostel certificate जरूर है वरना ये important नहीं है उसके बाद आपकी fees receipt यानि आपने college में admission लेते time अगर आप first year के student है तो आपके जो college में admission लिया था आपने वो जो रिचिप्ट में लिए थी वो चाहिए अगर आप second year के student है तो आपने जो third sem में यानि आपने second year में जो admission लिया था उसकी जो आपने fees भरी थी वो आपके लिए important है और इसके पाद last है अगर आप BPL candidate है तो आपके BPL का जो राशन कार्ड है उसके भी आपकी इसमें detail भरी जाएगी यानि आपको वो भी documents इसमें upload होगा तो दुबारा बात करें कि आपको क्या क्या documents की ज़रूरत है अपलोड करने के लिए student image, student signature, परिवार पहचान पतर, आदार कार्ड, काष्ट certificate, 10th की certificate और जो last time pass की थी वो certificate अगर friends आप BC category के candidate हैं और आपकी father की death हो चुके है तो आपकी death certificate भी इसमें important है उसके बाद आपकी domocell certificate, income certificate, hostel certificate, 12th certificate, fees, receipt, और परिवार पहचान पतर इसके साथ साथ आपकी जो income certificate है friends income certificate आपकी 6 महिने से पुरानी नहीं होनी चाहिए तो friends से ये वीडियो थी आप सब के लिए कि आपके scholarship के form निकले हुए है जिसकी last date है 15 तारिख तो आप अगर apply करना चाहते हैं as your basic students तो आप 15 तारिख तक apply कर सकते हैं Thanks for watching, have a good day